नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का Mr. Phone Hindi में मेरा नाम है पौरोश और आज एक और ट्रूली वायरलेस एरबड्स का रिव्यू लेकर हाएं हम आपके लिए इस चैनल पर ये एरबड्स सोनी की तरफ से हैं WF-XB700 इनका मॉडल नमबर है एक्स्ट्रा बेस एरबड्स हैं ये थोड़े से महंगे है 9000 के आसपास इनकी प्राइसिंग है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या आपको इन एरफोन पर इतने पैसे खर्च करने चाहिए या फिर आप Realme Buds एर या फिर कोई और सस्ते alternatives की तरफ जा सकते हैं तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लास सब्सक्राइब का बटन दबा कर बेल आइकन पर टैप कर दें ताकि आपको हमारे व फोड़ा सा चंकी है जिसकी वज़े से इसका डिजाइन हमें काफी पसंद आया है इन इयरबट्स का साइस बोस साउंड स्पोर्ट फ्री जैसा दिखाई देता है चार्जिंग केस के अंदर आपको स्ट्रॉंग मैगनेट्स मिलते हैं जिसकी हेल्प से आप दोनों इयरबट को आराम से इस केस में फिट कर पाएंगे चार्जिंग केस की बनावट काफी बढ़िया है हाई क्वालिटी प्लास्टिक से बनाया गया है इस केस को जो ऊपर की तरफ थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट है ताकि आप आराम से एयरबट्स के एलीडी इंडिकेटर को देख पाए चार्जिंग केस के पीछे यूएजबी टाइप सी पोर्ट दिया गया है लेकिन इस केस की हिंज थोड़ी सी टाइट है इसलिए एक हाथ से इसे ओपन कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा इयरबट्स का शेप काफी उनीक है आउटर पॉड में आपको मैट फिनिश मिलती है और नेक का साइस थोड़ा से एक्स्टेंडेड है जिसके वज़े से ये आपके कानों में बिना किसी परिशानी के फिट हो जाएंगे प्लस इन में आपको IPX4 स्वेट रेजिस्टन्स का फीचर भी मिलता है विच इस ग्रेट फॉर जिम सेशन्स दोस्तो Bluetooth Pairing Mode में इन Earbuds पर आपको Voice Prompts भी मिलेंगे लेकिन यहां Sony ने Touch Controls के बजाए Physical Buttons दिये हैं दोनों Earbuds पर Left Button से आप Volume को बढ़ा सकते हैं और Right Button से आप चार अलग-लग Functions को यूज़ कर सकते हैं Single Press to Play and Pause your Music, Double Press करके Track Change, Triple Press करके Previous Track पर जाना और Press and Hold करके Google Assistant या फिर Siri को Activate करना एक और अच्छी बात यह है कि Sony ने यहां Volume Controls का Feature भी दिया है लेकिन Sony ने यहां इस Price पर Wear Detection का Feature नहीं दिया जो आजकल आपको सस्ते Earbuds में मिल जाता है जैसे की Realme Buds Air इन Earphones की Battery Life बहुत कमाल की है Sony ने क्लेम किया है कि Single Charge के बाद आपको 9 घंटे की Battery Life मिलेगी और हमारी Testing में हमें 8 घंटे का Playback Time मिला at 100% Volume अब दोस्तों बात करते हैं Connectivity की तो Bluetooth 5.0 का Support मिलता है आपको इन Earbuds के साथ जिसके कारण काफी Stable Connection मिलेगा आपको 10 मीटर के Distance तक लेकिन यहाँ पर आपको AppTex या फिर LDAC का Support नहीं मिलता विच इस Strange क्योंकि यह दोनों ही Sony के Hi-Res Certifications है खेर Gaming और Video Playback के वक्त आपको Latency का Issue नहीं आएगा Sony ने यहाँ Gaming Mode दिया है जो Automatically Low Latency Mode पर Switch करता है एक Problem यहाँ पर Highlight करना चाहेंगे कि बहुत सारे Attempts के बावजूद यह Earphones Headphones Connect अप से Pair नहीं हो पाए जिसकी वज़े से हम Equalizer Settings में कुछ भी Change नहीं कर पाए अब जैसा कि इन Earphones का नाम है वैसा ही Base Boost Performance मिलेगा आपको यहाँ पर अगर आप EDM genre को पसंद करते हैं तो यहाँ यह Earbuds बिलकुल भी निराश नहीं करेंगे आपको लेकिन अगर आप एक Audio File है तो यहाँ आपको अच्छा Trouble Response नहीं मिलेगा Instrument Separation ठीक ठाक है लेकिन Sound Staging Effect जादा कुछ खास नहीं है तो overall यह Earbuds उनके लिए बिलकुल Perfect है जो जादा Base Heavy गाने सुनना पसंद करते हैं तो that's it guys यह था हमारा Review Sony के इन Earbuds का कैसा लगा आपको इन Review यह हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं और इन Earbuds के बारे में हम यही कहेंगे कि अगर आप थोड़ा सा पैसा Spend करना चाहते हैं और बढ़िया Extra Base वाले Earbuds अगर आपको चाहिए तो definitely आप इन Earbuds को Consider कर सकते हैं Otherwise अगर एक Complete Package चाहिए आपको तो आप Realme के Buds Air के साथ भी जा सकते हैं जिनमें आपको Calling भी काफी अच्छी मिलेगी तो that's it इस वीडियो में इतना ही बहुत जल्द हम आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद